वो क्या होगा, ये होगा पोस्ट ऑफिस बॉक्स, है ना। बेसिकली एक प्रकार का ब्रिज ही है, लेकिन स्टूडेंट ट्रेनर किट के अंदर हम इसको देखते हैं तो ये जो है अलग से पढ़ाया जाता है। ये होगा आपके POB बोलते हैं जिसको अपन, है ना, पोस्ट ऑफिस बॉक्स। तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, post office box, post office आपके क्या है, बॉक्स। अब देखो पोस्ट ऑफिस बॉक्स बोलते हैं POB, POB के नाम से बड़ा पॉपुलर है, ठीक है, पोस्ट ऑफिस बॉक्स। चलो तो पोस्ट ऑफिस बॉक्स POB, सबसे पहले तो बात करें बेसिकली POB है क्या, तो कुछ नहीं होता, इस तरीके का आपके स्टूडेंट ट्रेनर किट होता है और इस स्टूडेंट ट्रेनर किट से आप क्या करते हो, अननोन रेजिस्टेंस का मेजरमेंट करते हो, ठीक है ना। अभी यहाँ पर मैं दो टर्मिनल दे दूं, जैसे तो कोई मान लो आपके पास एक ये दे दिया और एक ये दे दिया, ये आपके पास एक्स है और ये आपके पास वाई है। आपको एक्स और वाई के बीच में अननोन रेजिस्टेंस जोड़ना होता है। तो यहां मैं बोलूं एक्स तथा वाई, एक्स तथा वाई के बीच, वाई के बीच अज्ञात प्रतिरोध, अज्ञात प्रतिरोध जोड़ा जाता है, जोड़ा जाता है। अच्छा, बढ़िया बात यह है कि आपकी गाइडों में ये बात भी पूछ ली उन लोगों ने, है ना, कुछ नहीं छोड़ा उन लोगों ने, ठीक है ना। वो बोलते हैं कि बताइए पोस्ट ऑफिस बॉक्स में अज्ञात प्रतिरोध कहाँ जोड़ा जाता है, बोले अज्ञात प्रतिरोध एक्स और वाई टर्मिनल के बीच जोड़ा जाता है, है ना। अच्छा, डिस्प्ले पे और क्या क्या होता है, डिस्प्ले पर आपको ऐसे गैल्वेनोमापी लगा हुआ होता है, इस तरीके से आपके गैल्वेनोमापी लगा होता है डिस्प्ले के ऊपर, क्लियर, आपके इस तरीके से। अब आप देखना यहाँ पर क्या होगा, बोले यहाँ पर नो डाउट जीरो होगा और ये जो पॉइंटर है वो या तो इधर डिफ्लेक्शन दे रहा होगा या रेस्पेक्टिवली इधर डिफ्लेक्शन दे रहा होगा अकॉर्डिंग टू सर्किट स्टेज, ठीक है ना। यहाँ पर आपके पास क्या है, कुछ इस तरीके के बटन्स होते हैं और ये बटन्स बेसिकली आपके रेशो सेट करने के काम आते हैं, है ना। ये आपके पास किसको सेट करते हैं, आपके रेशो आर्म को सेट करते हैं, ये आपके रेशो आर्म को सेट करते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपके पास इंटू 1 है, यहाँ पर इंटू 10 है, यहाँ पर इंटू आपके पास क्या है 100 है, एंड सो ऑन, इस तरीके से होते हैं। जो वाला बटन आप दबाओगे वो वाला रेशो जो है वो सर्किट में जाएगा। आप समझो यार, जो आपके वीड स्टोन ब्रिज है उस वीड स्टोन ब्रिज को मैंने एक बॉक्स में असेंबल कर दिया है, ठीक है ना। एस को मैंने बाहर निकाल लिया है और बाहर निकालने के बाद मैं उसे कह रहा हूं POB, post office box. बात समझ में आ रही है? तो अगर देखा जाए तो इसमें नया कुछ भी नहीं है। अच्छा बताओ एस कैसे लिखते हो आप? एस ऐसे लिखते हो ना, ऐसे? बोले हाँ सर ऐसा। तो मैं इस एस को थोड़ा जूम कर रहा हूँ, है ना, जूम करके ये जो बाकी की जगह बची है ना यहाँ पे मैं सेट कर दूंगा इसको। तो ये मैंने एस को जूम किया और जूम करते से ही ये एस आपको ऐसे दिखेगा। देखो इसको हम थोड़ा अलग कलर में देते हैं। ये आपके पास क्या है, एस है।
ठीक है, दिख रहा है आपको एस? नहीं दिख रहा है तो अभी दिखाता हूं, देखो अब जरूर दिख रहा होगा आपको एस। ठीक है, अब आपको एस नजर आ रहा होगा। ये आपके पास जो है, ये यहां पर अगर मैं बात करूं इसकी, ये क्या है, तो बेसिकली ये आपके पास क्या है, की होल है, है ना। ये आपके पास क्या है, की होल है। तो इसको हम क्या बोलेंगे आपके की होल, की होल, ये की होल है, है ना। और इस की होल में की रेस्ट करती है। तो अगर मैं बात करूं कि इस की होल में आपके क्या रेस्ट करता है, ऑब्वियस सी बात है, अगर मैंने एक छेद किया हुआ है जिसमें कोई चीज रेस्ट कर सकती है तो क्या रेस्ट करेगी, आपकी की रेस्ट करती है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, की जो है वो रेस्ट करवा देते हैं। यहाँ पे हम क्या करते हैं, की रेस्ट करवा देते हैं। और इस कैपिटल एस को बोलते हैं ज्ञात परिवर्तनीय प्रतिरोध। अच्छा, यहाँ पर आपके पास जो इनकी रेजिस्टेंस वैल्यू शो होती है, लिखी होती है, हर की के नीचे उसके प्रतिरोध मान का अंकन होने के कारण हम कहते हैं कि इस कैपिटल एस भुजा का जो प्रतिरोध है वो आपको पता होता है, आपको ज्ञात होता है, ठीक है ना। तो ये आपके पास जो है ये चीज, ये क्या है आपकी ज्ञात परिवर्तनीय, ज्ञात परिवर्तनीय मतलब आपके नॉन वेरिएबल रेजिस्टेंस है, है ना। तो ज्ञात परिवर्तनीय मानक प्रतिरोध, मानक प्रतिरोध, ठीक है, ये है मानक प्रतिरोध, ठीक है। और ये आपके पास प्रतिरोध भुजा शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं, भुजा, और ये बेसिकली आपके पास क्या एस है, इस पर मैं आपके गोला लगा के स्टार लगा रहा हूं। पूछेगा आपसे, आप बताइए जो स्टैंडर्ड वेरिएबल, स्टैंडर्ड आपके नॉन वेरिएबल आर्म के रूप में हम किसका उपयोग करते हैं, बोले हम कैपिटल एस का इस्तेमाल करते हैं, और कैपिटल एस को मैं ऐसे बनाते हूँ, मतलब आपने जो है कुंजी जो है वो इसके अंदर क्या करनी है, इंसर्ट करनी है और कुंजी बाहर निकालनी है। क्लियर है यहाँ तक? तो पोस्ट ऑफिस बॉक्स का अरेंजमेंट आपको समझ में आ गया होगा। और जिन लोगों ने लैब में पोस्ट ऑफिस बॉक्स पर काम किया है वो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना कि भैया सर हमने काम किया हुआ है, हमने इस पर प्रैक्टिकल किया हुआ है। मुझे भी तो पता लगना चाहिए ना कितने बच्चों ने पोस्ट ऑफिस बॉक्स पर काम किया हुआ है। चलो, तो पोस्ट ऑफिस बॉक्स, अभी मैं उधर बाहर जाकर पोस्ट ऑफिस बॉक्स दिखाना नहीं चाहता हूं आपको, आप गूगल कर लेना, पोस्ट ऑफिस बॉक्स सर्च करना और एंटर मारना, आपको दिख जाएगा। अभी नई पीढ़ी है, बहुत एडवांस पीढ़ी हो, है ना। मेरा काम यहाँ पर है पोस्ट ऑफिस बॉक्स के बारे में आपको पढ़ाना, मैं वो पोस्ट ऑफिस बॉक्स आपको पढ़ा देता हूँ।
चित्र देखने का काम वो आप ही कर लेना। थोड़ी देर आपके पास क्या है, रील्स वगैरह मत देखना, अपने मैसेज वगैरह चेक मत करना, सीधे गूगल पे जाना और गूगल चाचा से कहना कि गूगल चाचा पोस्ट ऑफिस बॉक्स की पिक्चर दिखा दो, है ना। तो गूगल चाचा आपको बहुत सारी पिक्चर्स दिखाएंगे, ठीक है। और उन पिक्चर्स में से एक पिक्चर जो है छांट लेना जो आपको काली काली नजर आती हो, डब्बे जैसी नजर आती हो, छोटी सी, है ना, काली काली डब्बे जैसी छोटी सी, जिसके ऊपर आपके पास क्या है, कीज लगी हुई हो, इस तरीके की पिक्चर्स आप देख लेना। क्लियर। अभी अगली क्लास में मैं ध्यान रखूंगा इस चीज का विशेष रूप से कि अगर कोई पिक्चर आपको दिखानी है तो पिक्चर मैं पहले से इसमें इंसर्ट कर लूं, है ना। ये काम में थोड़े से हम कच्चे हैं, पहले से इंसर्ट करने वाले काम में हम थोड़े से कच्चे पड़ जाते हैं। क्लियर। ये तो हो गया आपका सारा का सारा। तो सबसे पहली बात, पोस्ट ऑफिस बॉक्स, POB बोलूंगा मैं इसका निकनेम, POB। POB आपके क्या है, व्हीटस्टोन सेतु, है ना, के सिद्धांत पर आधारित है। तो यहाँ देखना, जब POB का प्रिंसिपल आपसे पूछता है ना, तो यहाँ ऑप्शन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आपसे बोलता है अगर मान लो व्हीटस्टोन ब्रिज आया हुआ है तो आप व्हीटस्टोन ब्रिज की तरफ चले जाओगे, अगर शून्य विक्षेप आया है तो आप शून्य विक्षेप की तरफ चले जाओगे। क्योंकि देखो शून्य आपके व्हीटस्टोन किस पर आधारित है, जीरो पोटेंशियल प्रिंसिपल पर, है ना। तो जीरो पोटेंशियल प्रिंसिपल और आपके व्हीटस्टोन ब्रिज एक ही चीज है, है ना। तो ये चीज ध्यान रखने वाली बात है। अच्छा, इसके अंदर भी कहीं पर क्वेश्चन जो राइटर है उन्होंने बहुत गड़बड़ किया हुआ है, मतलब वो जाने क्या चाहते हैं कि मतलब बच्चा तो मतलब परेशान हो जाए, वो लोग दोनों ऑप्शन में डाल देते हैं। वो दोनों ऑप्शन में डालने का कोई लॉजिक समझ में नहीं आता कि मतलब क्या पर्सनली दुश्मनी निकालना चाह रहे हैं बच्चे से, नहीं क्या। अब आप बताओ, यहाँ टिक लगाएगा तो भी मरा, यहाँ टिक लगाएगा तो भी मरा। अब वो चाहते हैं कि भी किताब में जो लाइन लिखी हुई है ना, मैं उसी लाइन के अनुसार आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर टिक लगाऊं। किताब में लिखा हुआ है कि यह व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत पर आधारित है, तो व्हीटस्टोन सेतु उत्तर राइट आएगा, आपके शून्य विक्षेप नहीं आएगा। अरे मूल रूप में तो सब इनके चाचा जी हैं, शून्य विक्षेप सिद्धांत, जीरो पोटेंशियल प्रिंसिपल, सभी पे यही लग रहा है आपके, है ना। तो फिर जब आपने उसको डाल दिया तो वो उत्तर भी राइट हो सकता है, तो फिर आपने उसको गलत क्यों करा, है ना। तो ऐसे क्वेश्चन विवादों में आ जाते हैं, इसमें मजा नहीं आता। जो अच्छा जानकार, अच्छा नॉलेजेबल बच्चा होता है ना, वो भी दुखी होता है बेचारा, अरे यार मैंने तो सही टिक लगाया, इसमें गलत कर दिया मेरा, है ना। तो आप ध्यान रखें, ये जो क्रिएटर्स बैठे हुए हैं ना, क्वेश्चन क्रिएटर्स, वो विशेष रूप से ध्यान रखें, ठीक है। यहाँ कोई मानसिक योग्यता के प्रश्न नहीं बना रहे अपन। तो पोस्ट ऑफिस बॉक्स की बात करें तो post office box Wheatstone, wheat POB, Wheatstone, Wheatstone bridge, bridge Wheatstone bridge सिद्धांत पर आधारित होता है, सिद्धांत पर आधारित होता है, आधारित होता है।
होता है। ये पहला पॉइंट हो गया। इसके बाद देखो आगे बात करते हैं कि ये मूल रूप से आपके शून्य विक्षेप सिद्धांत पर ही आधारित है, है ना। और दोनों मूल रूप से, ये मैंने लाइन लिख दी ताकि आपको समझ में आए, कॉन्सेप्ट समझ में आए। और दोनों मूल रूप से ठीक है, शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित हैं। शून्य विक्षेप सिद्धांत, आप तो ध्यान रख लेना, ये अगर सिद्धांत पकड़ में भी नहीं आया ना तो इन भाई साहब को ढूंढ लेना। ये भाई साहब गैल्वेनोमापी, ये आपके पास क्या है, गैल्वेनोमापी, गैल्वेनोमापी है, गैल्वेनोमापी है। और ये गैल्वेनोमापी जो है, गैल्वेनोमापी जहां पर भी आपको दिखे, ठीक है ना, और इस गैल्वेनोमापी में आपको का मतलब ही यही है यार कि जीरो डिफ्लेक्शन लेगा, है ना। आप इसको सर्किट में कैसे यूज करोगे कि आप सर्किट में किसी प्रकार के कोई चेंजेस, कोई वेरिएबल डालोगे और वहां पर जीरो डिफ्लेक्शन लोगे। और जीरो डिफ्लेक्शन आप ले क्यों रहे हैं? जीरो डिफ्लेक्शन आप इसलिए ले रहे हैं ताकि आपको क्या है, सर्किट संतुलित हो जाए। तो हो गया ना यार शून्य विक्षेप सिद्धांत, फिर परेशान वाली कोई बात ही नहीं है। तो आप इसको देखोगे और इसकी शक्ल देखते से बोलोगे जीरो डिफ्लेक्शन प्रिंसिपल। अब जहां जहां पर भी आपको ऐसे डिफ्लेक्शंस देखने को मिल रहे हैं, आज जाना और एक बार लिस्ट बनाना तो आपको पता लग जाएगा। और फिर उन सारे आर्टिकल्स को चेक करना, तो आप चेक करोगे तो आपको ताज्जुब हो जाएगा, यार डीजे सर बिल्कुल सही कह रहे थे, जीरो डिफ्लेक्शन प्रिंसिपल ही आता है इस जगह पर, है ना। तो ये आपके पास क्या जीरो डिफ्लेक्शन प्रिंसिपल लेने के तरीके हैं आपके। चलो तो ज्यादा दुखी नहीं होना। अभी वो बच्चे जो गलत हो जाते हैं, एक आधा क्वेश्चन गलत भी हो जाता है ना अच्छे बच्चे का, तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। स्टूपिड क्वेश्चन के कारण अगर आपका आंसर गलत हो जाता है तो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अपन तो 100 आउट ऑफ 100 हिट मारेंगे। और जो बच्चा 100 आउट ऑफ 100 हिट मारने की सोच रहा है, एक आधा प्रश्न अगर मान लो थोड़े से निकल भी जाता है तो कोई फर्क नहीं पड़ता उस चीज का ना, मुझे नहीं लगता। लेकिन हाँ, जो बच्चा बेचारा 50% और आपके पास 60% लाने का ही मादा रखता है, उसका अगर ऐसा प्रश्न गलत हो जाता है ना, तो वो तो मतलब बहुत नाराज हो जाता है। उसको लगता है कि यार मेरे साथ बहुत अन्याय किया और क्वेश्चन बनाने वाले को जो है वो सही प्रश्न बनाना था, ऐसे गलत प्रश्न बनाकर हमारे भविष्यों को बर्बाद मत करो। उसके लिए बहुत मायने रखता है जो ये ला रहा है, क्योंकि उसका मतलब 60 में से एक कम कर दिया तो मामला ही खत्म हो गया, है ना। और जो बच्चा आपके पास 100% लेके जाने के लिए गया है तो पक्की बात है वो 80 और 100 के बीच में स्कोर करेगा। तो 80-100 के स्कोर को आप ज्यादा से ज्यादा कहाँ लेकर आ जाओगे यार, 80 से थोड़ा सा डाउन लेकर आ जाओगे, लेकिन फिर भी वो आपके सेलेक्ट हो जाएगा, तो उसको ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। लेकिन हाँ, हंसेगा तो वो भी, ए यार <laughs> मतलब मजाक करते हो यार आप। चलो तो मजाक नहीं करेंगे हम यहाँ पे। दोनों आपके और दोनों मूल रूप से शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित होते हैं, दोनों मूल रूप से आपके शून्य विक्षेप सिद्धांत पर आधारित होते हैं। चलो इसके बाद हम बात करते हैं कि ये जो पॉइंट है ना, ये वाला पॉइंट, इसके ऊपर भी आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। तो हम क्या बोलेंगे, अज्ञात प्रतिरोध XY terminal के बीच जोड़े जाते हैं, है ना। पीओबी में अज्ञात प्रतिरोध प्रतिरोध X तथा Y terminal के बीच जोड़े जाते हैं, जोड़े जाते हैं, या जोड़ा जाता है शब्द लिखना, जोड़ा जाता है क्योंकि एक ही होता है ना यार, सारे थोड़ी है, केवल एक ही है, इसलिए जोड़ा जाता शब्द है, बीच जोड़ा जाता है, जोड़ा जाता है। अज्ञात प्रतिरोध जो है वो X और Y terminal के बीच जोड़ा जाता है, ये आप ध्यान रखना, ठीक है। ये आपसे इसके ऊपर भी बात करेगा, है ना। अच्छा चलो और बात करते हैं अपन पोस्ट ऑफिस बॉक्स में। अच्छा पोस्ट ऑफिस बॉक्स में कुंजी के ऊपर क्वेश्चन बहुत मिलते हैं, ठीक है। पोस्ट ऑफिस बॉक्स में आपके कुंजी जो है ना, उस कुंजी के ऊपर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको बहुत मिलेंगे। आपसे बोलेगा कि भैया कुंजी को अगर मैं आपके पास प्लग इन करता हूं तो क्या, कुंजी को मैं प्लग आउट करता हूं तो क्या। अच्छा जब आप कुंजी को प्लग इन करते हो ना, तो जो भी उस कुंजी के ऊपर लिखा हुआ प्रतिरोध है वो परिपथ से हट जाता है। जब आप कुंजी को प्लग आउट करते हो ना, तो जो भी प्रतिरोध उसके ऊपर लिखा हुआ है वो आपके सर्किट में जुड़ जाता है, ठीक है ना। तो सिंपल सा क्वेश्चन आपसे पूछेगा क्या बताइए पोस्ट ऑफिस बॉक्स के अंदर आपके कुंजी को प्लग इन करने के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है। तो आप बोलोगे प्लग इन करने पर संबंधित प्रतिरोध परिपथ से हट जाता है, प्लग आउट करने पर संबंधित प्रतिरोध परिपथ से जुड़ जाता है, ठीक है ना। तो यहां क्या बात करेंगे, यहां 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 कैपिटल एस, यहां कैपिटल एस, ये कैपिटल एस, ठीक है। मानक ज्ञात परिवर्तनीय आपके पास भुजा है, यहां कैपिटल एस मानक ज्ञात परिवर्तनीय भुजा है, है ना, जिसमें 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 विभिन्न कुंजियां मतलब कीज, है ना, कुंजियां की लगी होती है, लगी होती है, ठीक है, अब जब ये कुंजी भी बात हो गई है तो कुंजी जो है वो क्या है ना, तो कुंजी को लगाने और कुंजी को आपके हटाने के प्रश्न पर अगर बात करें तो हम यहाँ पे क्या कह सकते हैं, हम ये कह सकते हैं कि कुंजी को लगाने, कुंजी को लगाने का मतलब है, कुंजी को लगाने का मतलब जो है वो है प्लग इन करने से मतलब है। कुंजी को लगाने मतलब प्लग इन, कुंजी को लगाने का मतलब क्या है, प्लग इन। और दूसरा मैं बोलूंगा आपके कुंजी को हटाने, कुंजी को हटाने, और कुंजी को हटाने का मतलब क्या है, कुंजी को हटाने का मतलब है प्लग आउट। तो कुंजी को हटाने का मतलब प्लग आउट होता है। ये आपके पास क्या होगा, प्लग आउट होगा, प्लग आउट। ठीक है, क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा कि कुंजी को लगाने पर क्या होता है और कुंजी को हटाने पर क्या होता है। ये दो क्वेश्चन पड़े हुए, दो क्वेश्चन याद करके जाओगे आप। तो कुंजी को लगाने पर प्लग इन करने पर संबंधित प्रतिरोध परिपथ से हट जाता है। संबंधित मतलब जो उसके ऊपर लिखा हुआ है, तो उस पर लिखा प्रतिरोध, उस पर लिखा प्रतिरोध आपके पास क्या है, परिपथ से हट जाता है, परिपथ से हट जाता है, हट जाता है, हट जाता है। ठीक है, और अगर आपने प्लग आउट किया है, खींची है, तो उस पर लिखा प्रतिरोध परिपथ में जुड़ जाता है, है ना। तो उस पर लिखा प्रतिरोध परिपथ में जुड़ जाता है, जुड़ जाता है, ठीक है ना। तो ध्यान रखना, परिपथ में जुड़ना और परिपथ से हटना, ये ध्यान रखना है। तो अगर आप प्लग इन कर रहे हो तो चीजें परिपथ से हटेगी, अगर आप प्लग आउट कर रहे हो तो चीजें परिपथ में जुड़ेगी। ये आपके पास क्या है, हो गया। अब देखो यहां मैं बात करता हूं कि मान लो मैंने उधर की तरफ पोस्ट ऑफिस बॉक्स से आपके तीन कुंजियां खींची, है ना। ये मेरे पास एक कुंजी है, ये दूसरी कुंजी है और ये तीसरी कुंजी। मैंने कुंजी खींची, मान लो इसके ऊपर लिखा हुआ है 5 ओम, यहाँ पे लिखा हुआ है आपके 15 ओम और यहाँ लिखा हुआ है आपके पास 20 ओम। अब मैंने आपकी ये वाली कुंजी खींची, तो इसका मतलब कैपिटल एस का वैल्यू इस वक्त 20 ओम आपको लेना है, क्योंकि ये कुंजी आपके हाथ में है, ठीक है ना। अभी आपके क्या किया मैंने, फिर ये वाली कुंजी भी खींच ली, ये वाली कुंजी भी मैंने आपके पास क्या खींची, तो मैंने आउट कर लिया।
ये आउट कर लिया और साथ में मैंने ये आउट कर लिया। अभी देखो ये 5 और इसके अंदर सर्किट में चला जाएगा, तो इस वक्त S का मान +5 बराबर आपके पास क्या है, 25 ओम होगा, है ना, 25 ओम होगा, ठीक है। कुछ देर बाद को पता लगा कि यार 5 ओम से डिफ्लेक्शन अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, तो आपने क्या कर दिया, 5 ओम को हटा दिया। जैसे ही 5 ओम की कुंजी को वापस इसमें इंसर्ट करवाओगे, यहाँ पे माइनस आपके 5 ओम हो जाएगा और वैल्यू वापस 20 ओम पर आके रुक जाएगी। ध्यान रखना S की वैल्यू वेरी कर रही है इन कुंजी के को निकालने और जोड़ने पर। और आपने क्या किया, इसको तो इन कर दिया, इसको तो आपने क्या कर दिया, इन कर दिया, और अब आप इसको आउट कर रहे हो, आपने इसको आउट कर दिया, है ना। तो अभी देखो प्लस जो है ये 15 ओम अब आउट करते से ये इसमें ऐड हो जाएगा, और अब आपके पास S का वैल्यू जो आप इस्तेमाल करोगे वो आप 35 ओम इस्तेमाल करोगे, ठीक है ना, 35 ओम इस्तेमाल करोगे। तो I hope ये पोस्ट ऑफिस बॉक्स में आपको जो S है, परिवर्तनीय भुजा है, इसका रोल समझ में आया होगा। तो पोस्ट ऑफिस बॉक्स क्या पूरा नाम क्या है, बोले पोस्ट ऑफिस बॉक्स ही है। दूसरा सिद्धांत क्या है, बोले व्हीटस्टोन ब्रिज या फिर शून्य विक्षेप सिद्धांत क्या है। सिद्धांत अगर आपने नहीं पढ़ा है तो इससे पिछले वाले वीडियो में मैंने जीरो डिफ्लेक्शन प्रिंसिपल आपको समझाया है, पढ़ाया तो वहां भी नहीं है, आप वहां जाकर समझना जीरो डिफ्लेक्शन प्रिंसिपल क्या होता है, ठीक है ना। आपको लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा पोस्ट ऑफिस बॉक्स में अननोन रेजिस्टेंस कहाँ जोड़ते हैं, बोले एक्स और वाई के बीच में जोड़ते हैं। पोस्ट ऑफिस बॉक्स में जो आपके पास ज्ञात प्रतिरोध है वो क्या होता है, कैपिटल एस होता है। कैपिटल एस आर्म जो है वो, कैपिटल एस जो है वो नॉन रेजिस्टेंस होता है। और कैपिटल एस पर आपकी क्या लगी होती है, कुंजियां लगी होती है। कुंजियों के रेस्पेक्ट में दो क्वेश्चन आएगा कि कुंजी को जब प्लग इन करोगे तो क्या, और कुंजी को जब प्लग आउट करोगे तो क्या। तो वहां भी आपने ध्यान रखना है कि प्लग इन अगर किया तो रेजिस्टेंस सर्किट से आउट होगा, प्लग आउट अगर किया तो रेजिस्टेंस सर्किट से सर्किट में इन होगा। इन कुंजियों को खींचकर हम आपके ऊपर जो लगा हुआ आपके गैल्वेनोमापी है उसमें शून्य विक्षेप प्राप्त करते हैं, ठीक है ना। ऐसा करोगे, ये आपका वापस पर दिखाता हूं मैं, है ना, ये रहा। अब आप इसमें क्या करोगे, इधर खींचा, इधर खींचा, ऐसे खींचा, ये डिफ्लेक्शन ऐसे ऐसे हिलता रहेगा, ठीक है ना। एक वैल्यू पर आपके पास क्या होगा, ये पॉइंटर आपको ऐसे डिफ्लेक्ट कर देगा, मतलब ये पॉइंटर जो है वो जीरो को शो करेगा, जीरो पे शो करेगा। अब आपने कुछ भी नहीं करना है, है ना, अज्ञात प्रतिरोध ज्ञात करना है, RXY का वैल्यू निकालना है। तो आपके पास जितने भी कैपिटल एस आते हैं उसको इस मल्टीप्लाइंग रेशियो से गुणा कर देना है, है ना, तो आपके अज्ञात प्रतिरोध आ जाएगा। सिंपल सी तो बात है कि आपने डब्बा भी ले लिया, कुंजियां लगानी और कुंजियां आपके खींचनी भी सीख ली, ठीक है, लेकिन आपका जो मान है वो कैसे निकालोगे, अज्ञात प्रतिरोध की वैल्यू जो है वो कैसे निकालोगे। तो अज्ञात प्रतिरोध का मान निकालना बहुत आसान है, है ना। अभी अगर मान लो मैं यहां से बोलूं कि साहब अज्ञात प्रतिरोध की वैल्यू आप कैसे निकालोगे, तो अज्ञात प्रतिरोध की वैल्यू हम निकालेंगे यहां पर इस तरीके से। तो अज्ञात प्रतिरोध का मान जो है हम किस तरीके से निकालेंगे, तो अज्ञात प्रतिरोध जो है वो है RXY बोल देते हैं इसको, RXY, XY terminal के अक्रॉस जुड़ रहा है ना ये। अच्छा मुझे बताओ, ये P बटा Q तो तुमने सेट कर ही लिया था ना, P बटा Q तो वो जो स्टार्टिंग में आपने रेशो लिया था ना कि इस रेशो पे मैं मान करूंगा, ये वो रेशो था, ठीक है ना, ये आपने लिया हुआ है ऊपर उस बटन से। इसके अलावा ये जो आपके पास इस S के साथ छेड़छाड़ कर कर जीरो डिफ्लेक्शन ले रहे हो ना, तो वो जीरो डिफ्लेक्शन आते से यहाँ क्या सम आएगा वो आपने देखना है, और यहाँ पर उस S की रीडिंग को इस जगह पे रखना और इससे जैसे ही गुणा करोगे वैसे ही अज्ञात प्रतिरोध निकल कर आ जाएगा। जैसे कि मैं मान के चल रहा हूं कि इस सेट वैल्यू पर, इस सेट वैल्यू पर आपके गैल्वेनोमापी शून्य विक्षेप दे रहा है, शून्य विक्षेप दे रहा है, दे रहा है, ये मैंने मान लिया है ना। तो आपके पहले क्या कि भाई इस सेट वैल्यू पर जो है 35 ओम सेट वैल्यू पर मेरा आपके गैल्वेनोमापी शून्य विक्षेप दे रहा है, ठीक है ना। और आप साथ में आप क्या मानोगे, यहां से आप ये भी मान लो कि माना कि, ठीक है ना, माना कि जो आपने रेशो सेट किया है, माना कि रेशो इंटू 10 है ना, इंटू 10 पर सेट है, है ना। वो ऊपर की तरफ जो आपके पास रो में बटन है ना, वो आपके पास क्या इंटू 10 पर आपके सेट है, इंटू 10 वाला आपके पास जो है वो स्विच आपको कर रखा है, सर्किट में कर रखा है, ठीक है ना। उस कंडीशन में देखो, मैं अगर RXY आपसे कैलकुलेट करवाता हूं तो आप क्या बोलोगे, 10 इंटू 35 बराबर 350 ओम, और ये आपके अज्ञात प्रतिरोध का मान होगा जो कि आपका आंसर होगा। बात समझ में आ गई है ना। तो वहां पर भी आपने जो प्रैक्टिकल किया था ना, वो इसी तरीके से किया था। तो मुझे लगता है आज के लिए इतना काफी है। रक्षाबंधन के दिन मैंने आपकी क्लास ले ली और जो है आप लोगों ने भी मेरा साथ दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप चैनल पे नए हो और मुझे अभी तक देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। तो आज के लिए इतना ही, बाकी की बातें हम कल की क्लास में करेंगे। तब तक आप सभी लोग अपना ख्याल रखिएगा, पढ़िएगा और हाँ, याद जरूर करिएगा। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।